Hello students, आपका फिर से स्वागत है Maulik Classes की इस ऑनलाइन लेक्चर वीडियो में। मेरा नाम तनुज कुमार, मैं इस चैनल के माध्यम से आपके सामने स्टैटिस्टिक्स से रिलेटेड लेक्चर वीडियोस लेकर आता हूं। तो देखिए, आज की क्लास में हम Theory of Estimation की प्लेलिस्ट में नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, जिसका नाम है Cramer Rao inequality. तो देखिए, हमने प्लेलिस्ट बनाई हुई है Statistical Inference फर्स्ट में, उसमें अभी तक हमने <clears throat> मेथड ऑफ एस्टिमेशंस और प्रॉपर्टीज ऑफ एस्टिमेटर्स को डिस्कस किया था। तो उनके लेक्चर वीडियोज़ हमने इस प्लेलिस्ट में हमने अरेंज किए हुए हैं, तो वहाँ से आप उन्हें देख सकते हैं। तो देखिए, Cramer Rao inequality क्या होती है, हम पहले ये डिस्कस करेंगे, इसका स्टेटमेंट क्या है और क्या इसकी कंडीशंस हैं, ये हम डिस्कस करने जा रहे हैं। इसके बाद हम Cramer Rao inequality को प्रूफ करेंगे और फिर देखेंगे कि भाई इस इनइक्वलिटी में इक्वलिटी साइन कब होल्ड करेगा। तो फिर हम इस पे बेस्ड कुछ और क्वेश्चंस आगे करेंगे। तो देखिए, Cramer Rao inequality को मैंने यहाँ पे नोट किया हुआ है, बहुत सिंपल टर्म्स में मैंने नोट किया हुआ है। आप इसको स्टेटमेंट और इसकी रेगुलरिटी कंडीशंस बुक में देख सकते हैं। कोई भी रेफरेंस बुक, जैसे गुण गुप्ता दास गुप्ता की बुक है, उसमें आप इसे देख सकते हैं, या fundamentals of mathematical statistics by Gupta Kapoor, उसमें भी आपको ये मिल जाएगी। तो ज़्यादातर मटेरियल मैंने गुप्ता कपूर से ही इसका लिया हुआ है, तो उसमें आप देख लीजिए। तो देखिए, Cramer Rao inequality का स्टेटमेंट क्या कहता है भाई, ये क्या करेगी, किसी भी <coughs> कोई भी पैरामीट्रिक फंक्शन है हमारे पास गामा थीटा, इस पैरामीट्रिक फंक्शन का कोई अनबायस्ड एस्टिमेटर अगर एग्जिस्ट करता है, वो सपोज क्या है, t है, तो इस अनबायस्ड एस्टिमेटर का जो वेरिएंस होगा उसका लोअर बाउंड यानी जो मिनिमम वेरिएंस हो सकता है वो कितना हो सकता है, वो इस इनइक्वलिटी से हम दे सकते हैं। तो ये वेरिएंस ऑफ टी, यहाँ पे वेरिएंस ऑफ टी का मीनिंग है भाई टी क्या है, गामा थीटा का अनबायस्ड एस्टिमेटर है, तो ये वेरिएंस की वैल्यू मिनिमम कितनी हो सकती है, gamma dash theta whole square divided by I theta हो सकती है, जहाँ पे गामा डैश थीटा सिंपली क्या है, गामा थीटा का थीटा के टर्म्स में फर्स्ट डेरिवेटिव है, और आई थीटा यहाँ पे कहलाती है Fisher's information on theta provided by sample, यानी सैंपल से थीटा के लिए जो इन्फॉर्मेशन हमें मिल रही है उसको हम आई थीटा से रिप्रेजेंट करते हैं, और इसकी वैल्यू होती है expected value of del by del theta log L whole square. इसकी बहुत सारी फॉर्म्स होती हैं, तो वो फॉर्म भी हम आगे डिस्कस करेंगे। अभी मैंने यहाँ पे इसको सिंपली समझाने के लिए इस तरह से नोट किया हुआ है। तो अब ये कंडीशन इस कंडीशन के लिए, इस इनइक्वलिटी के लिए हमारे पास कुछ कंडीशंस होती हैं, इन्हें रेगुलरिटी कंडीशंस कहा जाता है। तो पहले हम इन कंडीशंस को वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए जो पहली कंडीशन है, पहली कंडीशन में हमसे कहा गया भाई जो पैरामीटर स्पेस होगा, पैरामीटर स्पेस को हम कैपिटल थीटा से नोट करते हैं। ये पैरामीटर स्पेस क्या होना चाहिए, नॉन डिजनरेट ओपन इंटरवल में होना चाहिए, और ये इंटरवल किस में होगा, रियल लाइन में होगा। तो भाई इसका मीनिंग क्या है, तो इसका मीनिंग समझने के लिए सबसे पहले हमें समझना होगा भाई ये नॉन डिजनरेट और डिजनरेट इंटरवल्स क्या होते हैं। तो देखिए एक एग्जांपल यहाँ पे हम कंसिडर कर लेते हैं। सपोज एक क्लोज्ड इंटरवल है ए टू ए, इस तरह का क्लोज्ड इंटरवल है। तो इस इंटरवल का जो पॉसिबल वैल्यूज़ होंगी, पॉसिबल वैल्यूज़ का जो सेट बनेगा, यहाँ पर एक इंटरवल मैंने डिफाइन किया है ए टू ए, और इसका पॉसिबल वैल्यूज़ का जो सेट बना उस सेट में क्या होगा, सिंगलटन होगा। सिंगलटन मीन्स वो सेट क्या होगा, सिर्फ एक वैल्यू को कंटेन करेगा। या इसी तरह से मैंने ले लिया भाई ए टू ए, ये एक ओपन इंटरवल मैंने ले लिया। तो इस केस में जब इस इंटरवल की पॉसिबल वैल्यूज़ का मैं सेट बनाऊंगा तो ये क्या आएगा, एक एम्प्टी स्पेस आएगा। तो देखिए दो टर्म यहाँ से आई, एक तो भाई इंटरवल जो गिवन है उस इंटरवल की पॉसिबल वैल्यूज़ का सेट क्या है, सिंगलटन है। उसी तरह से एक ओपन इंटरवल है, इसकी पॉसिबल वैल्यूज़ का सेट क्या है, एम्प्टी सेट है। तो हम कहेंगे भाई ये इंटरवल्स क्या हैं हमारे, डिजनरेट इंटरवल्स हैं। तो डिजनरेट इंटरवल्स क्या हो गए, ऐसे इंटरवल्स जिनकी पॉसिबल वैल्यूज़ का सेट क्या होगा, या तो सिंगलटन होगा या एम्प्टी होगा, तो वो इंटरवल्स हमारे क्या कहलाएंगे, डिजनरेट इंटरवल कहलाएंगे। तो अब नॉन डिजनरेट इंटरवल क्या हो गए, ऐसे इंटरवल्स जिनके पॉसिबल वैल्यूज़ का सेट ना ही एम्प्टी होगा ना ही सिंगलटन होगा, यानी उसमें क्या होंगी, कुछ वैल्यूज़ होंगी, तो वो इंटरवल हमारा क्या कहलाएगा, नॉन डिजनरेट इंटरवल कहलाएगा। अब यहाँ पे कौन सा इंटरवल हम कंसिडर कर रहे हैं, ओपन इंटरवल कंसिडर कर रहे हैं। तो ओपन इंटरवल का मतलब है रियल लाइन में जो रियल लाइन का इंटरवल होगा वो ओपन इंटरवल होगा, ये इंटरवल होगा -infinity to plus infinity, यानी जो पैरामीटर स्पेस होगा, पैरामीटर स्पेस में जो भी पैरामीटर्स हमारे पास होंगे उन पैरामीटर्स का सेट क्या होगा, उन पैरामीटर्स की पॉसिबल वैल्यूज़ का सेट क्या होगा, वो इस तरह से ओपन इंटरवल में लाई करेगा। अब पैरामीटर स्पेस क्या होता है, ये हमने फर्स्ट लेक्चर वीडियो में डिस्कस किया था, जहाँ पे हमने टर्म्स एंड डेफिनेशंस को डिस्कस किया हुआ है। उस लेक्चर वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से भी आप उसे दे सकते हैं। अदरवाइज़ वो प्लेलिस्ट जब आप हमारी देखेंगे Statistical Inference फर्स्ट, तो उसमें वो फर्स्ट वीडियो होगा, वहाँ पे हमने पैरामीट्रिक स्पेस क्या होता है वो बताया था। पैरामीट्रिक स्पेस सिंपली होता है set of all possible values of a parameter.
तो ये तो हो गया भाई फर्स्ट कंडीशन। यहाँ पे क्या होना चाहिए, जो पैरामीटर स्पेस होना चाहिए वो नॉन डिजनरेट ओपन इंटरवल होना चाहिए रियल लाइन में। सेकंड कंडीशन हो गई भाई del by del theta of likelihood function exist for all theta, यानी क्या होना चाहिए भाई, लाइकलीहुड फंक्शन जो आप बना रहे हो सैंपल ऑब्जर्वेशंस का, यानी joint PDF of sample observations, उसका थीटा के टर्म्स में फर्स्ट डेरिवेटिव एग्जिस्ट करना चाहिए। थर्ड कंडीशन है the range of integration और summation, the range of integration और summation is independent of theta, यानी जब आप इंटीग्रेशन करोगे, अब इंटीग्रेशन किसका होगा, जॉइंट पीडीएफ का होगा, किसके टर्म्स में होगा, रैंडम वेरिएबल के टर्म्स में होगा। तो उस केस में जो रैंडम वेरिएबल है उसकी रेंज क्या होनी चाहिए, थीटा के इंडिपेंडेंट होनी चाहिए, पैरामीटर के इंडिपेंडेंट होनी चाहिए। इसका एक एग्जाम्पल है, बेस्ट एग्जाम्पल है यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन। जब हम यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन को डिफाइन करते हैं तो इसका पीडीएफ होता है 1 अपॉन बीटा माइनस अल्फा, और जब यहाँ पे x की रेंज हम डिफाइन करते हैं तो ये x की रेंज होती है अल्फा टू बीटा। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे x की रेंज क्या है, पैरामीटर पे डिपेंड करती है। तो इस केस में यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, Cramer Rao inequality को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो ये क्या हो गई, थर्ड कंडीशन हो गई, the range of integration और summation is independent of theta, यानी हम इसको इस तरह से भी कह सकते हैं the range of random variable must be independent of the parameter. इसी तरह से फोर्थ कंडीशन है। फोर्थ कंडीशन में हमने कहा भाई the integrals और सम्स are uniformly convergent. अब यहाँ पे जब हम इंटीग्रल की बात कर रहे हैं या सम्स की बात कर रहे हैं भाई, अगर हमारा पीडीएफ डिस्क्रीट होगा तो हम क्या करेंगे, सम कैलकुलेट करेंगे। अगर हमारा पीडीएफ कंटिन्यूअस होगा तो उस केस में हम इंटीग्रेशन का यूज करेंगे। अगर प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करनी है तो वहाँ पर वो इंटीग्रेशन जो हम कैलकुलेट कर रहे हैं या जो समेशन हम कैलकुलेट कर रहे हैं वो समेशन या इंटीग्रेशन क्या होना चाहिए, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होना चाहिए। यानी उसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए, कोई उसकी वैल्यू क्या होगी, जीरो की ओर टेंड होगी, यानी उसकी कोई ना कोई फिक्स वैल्यू होगी। ऐसा नहीं कि आप इंटीग्रेशन सॉल्व कर रहे हो और वो उसकी वैल्यू डाइवर्स हो रही है, यानी इन्फिनिटी की ओर जा रही है। अगर ऐसा होगा तो उस केस में भी Cramer Rao inequality होल्ड नहीं करेगी। इसी तरह से फोर्थ कंडीशन है कि जो फिफ्थ कंडीशन है, फिफ्थ कंडीशन में हुआ भाई आई थीटा। ये आई थीटा अब मैंने डिफाइन किया था, देखिए expected value of del by del theta log L whole square. इसी में थोड़ा सा हम कैलकुलेशंस करेंगे तो इसकी वैल्यू इतनी हो जाएगी, del by del theta of log L 2 times, ये माइनस के साथ होगा। तो ये आई थीटा क्या होना चाहिए, एडजस्ट करना चाहिए और क्या होगा, पॉजिटिव होना चाहिए फॉर ऑल थीटा। यानी जो भी पैरामीटर्स के लिए हम क्या कर रहे हैं, आई थीटा को कैलकुलेट कर रहे हैं, वो एडजस्ट करना चाहिए और साथ ही साथ क्या होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए।
तो देखिए यहाँ से सेकंड दो कंडीशंस हमारी निकल के आ गई। फर्स्ट कंडीशन में हमने कहा भाई जो डेल बाई डेल थीटा है ऑफ एल वो एग्जिस्ट करना चाहिए। यहाँ हम कह रहे हैं del by del theta of L 2 times, ये भी हमारा क्या होना चाहिए, एग्जिस्ट करना चाहिए। अब इस केस में ये आई थीटा हमारा कहलाएगा information provided by sample on theta, तो ये क्या होना चाहिए, एग्जिस्ट करना चाहिए और साथ में पॉजिटिव होना चाहिए। और एक लास्ट और कंडीशन है, जिस भी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, जिस भी पैरामीटर के लिए आप क्या करने जा रहे हैं, अनबायस्ड एस्टिमेटर का मिनिमम वेरिएंस पता करने जा रहे हैं, मिनिमम वेरिएंस का बाउंड, उसकी लिमिट पता करने जा रहे हैं, तो उस केस में सिर्फ एक पैरामीटर क्या होना चाहिए, अननोन होना चाहिए। जैसे अगर नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन की बात की जाए तो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में हमारे पास दो पैरामीटर हैं, म्यू और सिग्मा स्क्वायर। तो यहाँ पे क्या होगा, अगर हम म्यू के अनबायस्ड एस्टिमेटर की मिनिमम Variance Limit निकालने जा रहे हैं तो उस केस में सिर्फ म्यू अननोन होना चाहिए, सिग्मा स्क्वायर क्या होगा, नोन होगा। या फिर अगर हम सिग्मा स्क्वायर के अनबायस्ड एस्टिमेटर का वेरिएंस, मिनिमम वेरिएंस निकालने जा रहे हैं तो उस केस में सिग्मा स्क्वायर हमारा अननोन होगा और म्यू हमारा नोन होगा। तो ये भी कंडीशन है कि किसी भी डिस्ट्रीब्यूशन में क्या होना चाहिए, सिर्फ एक पैरामीटर अननोन होना चाहिए। तो ये कंडीशंस जब फॉलो करेंगी तो हम कह सकते हैं भाई किसी भी पैरामेट्रिक फंक्शन गामा थीटा का कोई भी अनबायस्ड एस्टिमेटर टी अगर एग्जिस्ट करता है तो उसका वेरिएंस का जो लोअर लिमिट होगी, यानी इससे वेरिएंस नीचे नहीं हो सकता, इससे वेरिएंस कम नहीं हो सकता, या तो इसके बराबर होगा वेरिएंस या इससे ज़्यादा होगा। बराबर कब होगा उसकी कंडीशन हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर ये लोअर बाउंड हमें देता है, जो Cramer Rao inequality है, ये हमें क्या प्रोवाइड करती है, वेरिएंस का लोअर बाउंड प्रोवाइड करती है। और किसके वेरिएंस का, कोई भी गामा थीटा का कोई भी अनबायस्ड एस्टिमेटर टी। तो अब देखिए इसको हम प्रूफ करते हैं। तो देखिए Cramer Rao inequality को प्रूफ करने के लिए हमने एक रैंडम सैंपल कंसिडर कर लिया, किसी कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन से हमने ये सैंपल कंसिडर किया हुआ है। उस कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन का पीडीएफ कितना है, fx theta है। तो इस केस में हमारे पास जो लाइक्लीहुड फंक्शन होगा, लाइक्लीहुड फंक्शन को हम इस तरह से डिफाइन कर लेते हैं। इसे मैं शॉर्ट में x vector की फॉर्म में लिख लूँगा, जहाँ पे x vector x1 x2 up to xn को रिप्रेजेंट करेगा। तो ये हमारा क्या होगा, ये होगा product I 1 to up to n f of x I comma theta. यानी लाइक्लीहुड फंक्शन क्या होता है, joint probability density function of sample observations. तो यहाँ से देखिए ये कंडीशन हमारी होल्ड करेगी भाई, integration L d x vector, यानी L का x के टर्म्स में इंटीग्रेशन, या इसको आप इस तरह से लिख लीजिए, लाइक्लीहुड फंक्शन, ये हमारा लाइक्लीहुड फंक्शन है, एन ऑब्जर्वेशन पे बेस्ड है, तो इसका इंटीग्रेशन भी क्या होगा, एन फोल्ड इंटीग्रेशन होगा, इस तरह से हम इसे लिख सकते हैं। ये एन फोल्ड इंटीग्रेशन है, तो ये इंटीग्रेशन क्या होगा हमारा, 1 होगा, क्योंकि लाइक्लीहुड फंक्शन क्या है, जॉइंट पीडीएफ है, और पीडीएफ की प्रॉपर्टी होती है भाई उसका integration over the range of x वो कितना होना चाहिए, 1 होना चाहिए। कोई भी फंक्शन है वो पीडीएफ कब होगा, जब दो कंडीशंस को होल्ड करेगा। पहली कंडीशन भाई ये फंक्शन क्या होना चाहिए, नॉन नेगेटिव होना चाहिए, और दूसरा इस फंक्शन का x के टर्म्स में इंटीग्रेशन या इस फंक्शन का x के टर्म्स में समेशन ये कितना होना चाहिए, 1 होना चाहिए। इंटीग्रेशन कब होगा, जब फंक्शन हमारा कंटिन्यूअस होगा। समेशन कब होगा, जब फंक्शन हमारा डिस्क्रीट होगा। तो भाई हमने कहा था लाइक्लीहुड फंक्शन को डिफाइन किया हमने कि ये क्या है, joint PDF of sample observations है। तो इसका joint integration x1 x2 up to xn, इसके टर्म्स में इंटीग्रेशन क्या होना चाहिए, 1 होना चाहिए। तो यहाँ से अब हम रेगुलरिटी कंडीशन को अप्लाई करेंगे। हमने कहा है भाई ये क्या है, range of integration independent of theta है, यानी हमने ऐसी पॉपुलेशन कंसिडर की हुई है जिसमें रैंडम वेरिएबल की रेंज क्या होगी, इंडिपेंडेंट ऑफ थीटा होगी। अगर वो थीटा पे डिपेंड करेगी तो उस केस में फिर हम इससे आगे नहीं बढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इंटीग्रेशन रेंज हमारी थीटा के इंडिपेंडेंट है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे डिफ्रेंशिएशन अंदर कर सकता हूँ। तो डिफ्रेंशिएशन करूँगा थीटा के टर्म्स में, तो ये इस तरह से मैंने इसे लिखा, तो ये कितना आ गया, 0 आ गया। और इस इंटीग्रेशन को हम इस तरह से भी लिख सकते हैं भाई, del by del theta log L into L dx vector equal to 0। यहाँ पे जब log L का हम थीटा के टर्म्स में डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो ये 1 by L into del by del theta L dx आएगा, तो 1 बाई एल से ये L हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा। ये L हमने क्या किया हुआ है यहाँ पे बैलेंस के लिए लिया हुआ है। तो यहाँ से ये देखिए अब क्या हुआ, ये हमारा L dx vector ये है और ये कुछ क्वांटिटी है, और आपको पता है जब हम एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ x की बात करते हैं तो ये होता है integration x f x d x। तो ये इसी तरह की फॉर्म है, यहाँ पे x की जगह पे del by del theta log L है और एफ एक्स हमारा लाइक्लीहुड फंक्शन है, लाइक्लीहुड फंक्शन हमारा PDF है। तो ये इंप्लाई करेगा भाई expected value of del by del theta log L equal to 0। यानी जब हम del by del theta of log L इसकी एक्सपेक्टेशन कैलकुलेट करेंगे तो ये कितना आएगा, 0 आएगा। इसे हमने इक्वेशन 1 कह लिया।
तो अब देखिए भाई, Cramer Rao inequality प्रूफ करने के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, गामा थीटा का एक अनबायस्ड एस्टिमेटर होना चाहिए। तो हमने कहा भाई ये टी गामा थीटा का एस्टिमेटर है और एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ टी ये किसके इक्वल है, गामा थीटा के इक्वल है। तो इस केस में ये टी को हम लाइक्लीहुड फंक्शन की एक्सपेक्टेशन के टर्म्स में लिख सकते हैं। तो यहाँ पे ये हो जाएगा integration t into L dx vector equal to gamma theta. हमने क्या किया भाई, लाइक्लीहुड फंक्शन एक्चुअल में क्या है, जॉइंट पीडीएफ है सैंपल ऑब्जर्वेशंस का, और जो एस्टिमेटर है वो क्या है, फंक्शन ऑफ सैंपल ऑब्जर्वेशंस है। तो इसकी एक्सपेक्टेशन इस लाइक्लीहुड फंक्शन के हेल्प से कैलकुलेट की जा सकती है। तो यहाँ से ये एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ टी हो गया integration over the range of x या over the range of x I. अब ये भी क्या होगा, मल्टीफोल्ड इंटीग्रल होगा, सॉरी एन फोल्ड इंटीग्रल होगा, क्योंकि जो लाइक्लीहुड फंक्शन है वो एन ऑब्जर्वेशन पे बेस्ड है। तो शॉर्ट में हम इसे इस तरह से लिख ले रहे हैं, integration t into L d x vector equal to gamma theta. तो यहाँ से देखिए जब हम इसका थीटा के टर्म्स में डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो ये डिफ्रेंशिएशन कितना होगा, ये हो जाएगा टी, टी तो थीटा का फंक्शन नहीं है, टी आपका थीटा के इंडिपेंडेंट होगा तो ऐसे ही रहेगा। इंटीग्रेशन होगा हमारा del by del theta L d x vector is equal to gamma dash theta. अब गामा थीटा का थीटा के टर्म्स में डिफ्रेंशिएशन कितना होगा, गामा डैश थीटा होगा। तो यहाँ से इसको भी हम इस तरह से लिख सकते हैं, देखिए t into del by del theta of log L। अब log L का जो डिफ्रेंशिएशन आएगा उसे बैलेंस करने के लिए हमने क्या कर लिया, L से इसको मल्टीप्लाई कर लिया, तो ये क्वांटिटी इस तरह से आ गई। तो अब देखिए यहाँ पर फिर से इस पूरी क्वांटिटी को आप देखेंगे तो ये एज ए एक्स ट्रीट होगा, तो ये x into f x d x ये इस तरह की फॉर्म बन रही है। तो इसे हम लिख सकते हैं expected value of t into del by del theta log L equal to gamma dash theta. ये हमारी इक्वेशन 2 आ गई। तो सिंपली हमने क्या किया, यहाँ पर हमने अज्यूम कर लिया भाई टी हमारा क्या है, गामा थीटा का अनबायस्ड एस्टिमेटर है। तो इस केस में ये इस तरह से हम इसको डेवलप करेंगे तो ये इक्वेशन हमारे पास आएगी। अब देखिए दो कंडीशन हमने निकाल ली है यहाँ पर। एक हमारे पास ये कंडीशन है भाई expected value of t into del by del theta log L। तो दो टर्म है हमारे पास, एक है एस्टिमेटर टी और एक कंडीशन है del by del theta log L। तो हम क्या करें, इन दोनों के बीच में कोरिलेशन की हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, इनइक्वलिटी को प्रूफ कर सकते हैं। तो कोरिलेशन निकालने के लिए हमें क्या चाहिए होगा, कोवेरियंस चाहिए होगा। तो covariance between t comma del by del theta log L, तो ये कितना होगा, देखिए covariance between x comma y, तो ये होता है expected value of x into y minus expected value of x into expected value of y, इस तरह से हम इसे लिख सकते हैं। तो यहाँ से ये मिलेगा हमें expected value of t into del by del theta log L minus 0। अब ज़ीरो कैसे हुआ भाई, expected value of del by del theta log L, ये हमने अभी निकाला था, ये कितना है, ज़ीरो है। तो यहाँ पे हम कह देंगे यूजिंग 1, ये हमने इस तरह से कह लिया। तो देखिए अब expected value of t into del by del theta log L, इसकी वैल्यू है गामा डैश थीटा। तो यहाँ से ये रिजल्ट आ गया, this implies that gamma dash theta is equal to covariance between t by t comma del by del theta of log L। यानी एक्चुअल में जो गामा डैश थीटा है वो क्या है, वो t और del by del theta log L के बीच का कोवेरियंस है। तो यहाँ से कोरिलेशन के टर्म्स में हम इसे लिखेंगे तो कोरिलेशन हमारा देखिए हमें पता है आर एक्स वाई, यहाँ पे आप लिख सकते हैं भाई we know that R x y is equal to covariance between x y divided by square root of variance of x into variance of y। तो यहाँ पर x हमारा है t और y हमारा है del by del theta of log L। और ये भी हमें रिलेशन पता है भाई r square, ये r square ये क्या होता है, लेस देन इक्वल टू 1 होता है। तो यहाँ से ये रिजल्ट हमें मिलेगा भाई square of covariance between x comma y is less than or equal to variance of x into variance of y। ये रिलेशन हमने निकाल लिया कोरिलेशन कोफिशिएंट की हेल्प से। आर स्क्वायर हमारा क्या होगा, लेस देन और इक्वल टू 1 होगा। तो यहाँ से हमने क्या किया, आर एक्स स्क्वायर की वैल्यू पुट की, तो ये इस तरह से इक्वलिटी आ गई। अब यहाँ पे देखिए x की वैल्यू 2 है, y t है, y की value del by del theta log L है। तो ये वैल्यू जब हम पुट करेंगे तो ये हो जाएगा, और covariance of x y, covariance of x y means covariance between t and del by del theta log L, ये वैल्यू है हमारी गामा डैश थीटा। तो ये आ जाएगा gamma dash theta whole square which is less than or equal to variance of x, that is variance of t into variance of y। Variance of y में ये आएगा variance of del by del theta log L। तो इसे हम इक्वेशन 3 कह लेते हैं। तो अब देखिए गामा डैश थीटा तो क्लियर है, गामा डैश थीटा हमारा क्या है, del by del theta of gamma theta है। वेरिएंस ऑफ टी ये हमें चाहिए, variance of del by del theta log L, ये हम देखिए कैलकुलेट कर लेते हैं।
तो देखिए variance of del by del theta log L ये कितना होगा, ये होगा expected value of del by del theta log L whole square minus expected value of del by del theta log L, ये इसका होल स्क्वायर होगा। तो यहाँ से ये वैल्यू आ जाएगी expected value of del by del theta log L whole square, और इसको हमने क्या कहा है, आई थीटा कहा है, क्योंकि ये quantity expected value of del by del theta of log L ये कितना है, ज़ीरो है। तो इसमें सिर्फ ये क्वांटिटी बचेगी और इसको हमने आई थीटा कहा हुआ है। तो वेरिएंस हमारा निकल गया। तो from inequality 3 we get, तो क्या मिलेगा हमें, देखिए gamma dash theta whole square which is less than और equal to variance of t into I theta. तो यहाँ से variance of t is greater than और equal to gamma dash theta whole square whole divided by I theta. और यही हमारी क्या थी, Cramer Rao inequality थी। तो इस तरह से हमने रेगुलरिटी कंडीशंस का यूज करके Cramer Rao inequality प्रूफ कर ली। तो Cramer Rao inequality बता रही है भाई कोई भी गामा थीटा का अनबायस्ड एस्टिमेटर है सपोज टी, तो उसका वेरिएंस मिनिमम कितना होगा, gamma dash theta whole square upon I theta होगा। तो अब देखिए एक पर्टिकुलर केस हम यहाँ पे कंसिडर करते हैं। पर्टिकुलर केस में क्या होगा भाई, गामा थीटा अगर हमारा क्या है, थीटा के इक्वल है, तो उस केस में गामा डैश थीटा कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। अब सपोज एस्टिमेटर टी है वो थीटा का अनबायस्ड एस्टिमेटर है, तो उस केस में जो वेरिएंस ऑफ टी होगा वो क्या होगा, greater than और equal to 1 upon I theta होगा। तो ये भी हमारी क्या है, Cramer Rao inequality है इन केस ऑफ थीटा। अगर पैरामीटर हमारा सिंपल है, थीटा है, तो उस केस में Cramer Rao inequality इस तरह से हम दे सकते हैं। तो अब बात करते हैं भाई इस इनइक्वलिटी में इक्वलिटी साइन कब होल्ड करेगा। अब ये इक्वलिटी साइन कब होल्ड करेगा ऐसा क्यों हम देखना चाह रहे हैं, क्योंकि हम देखिए Cramer Rao inequality से ये बता रहे हैं कि थीटा का कोई भी अनबायस्ड एस्टिमेटर है टी, तो उस टी का मिनिमम वेरिएंस कितना हो सकता है, कितना होगा, इसके लिए हमें यहाँ पर इक्वलिटी साइन चाहिए। यहाँ पे अभी अनसर्टेनिटी है, हम कह सकते हैं भाई टी का जो मिनिमम वेरिएंस है वो कितना होगा, 1 बाई I theta होगा, इससे कम नहीं हो सकता है। लेकिन क्या इतना ही होगा? तो इतना ही होने के लिए हमने चेक करना है क्या वेरिएंस इतना है या नहीं है। तो हमें यहाँ पे क्या चाहिए, इक्वलिटी साइन चाहिए, श्योरिटी चाहिए। तो ये इक्वलिटी साइन कब होल्ड करेगी इसको हम डिस्कस करते हैं। देखिए तो देखिए ये हमने Cramer Rao inequality को इस तरह से हम लिख सकते हैं। तो अब देखिए गामा डैश थीटा इक्वेशन 2 में जब हमने इक्वेशन 2 ड्राइव किया था तो इसे हम इतना लिख सकते हैं, expected value of t into del by del theta of log L, इसका ये होल स्क्वायर होगा, और वेरिएंस ऑफ टी, अब टी गामा थीटा का अनबायस्ड एस्टिमेटर है, यानी एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ टी ये गामा थीटा के इक्वल होगी, तो इसे भी हम एक्सपेक्टेशन की फॉर्म में लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा t minus gamma theta whole square. इस तरह से हमने लिख लिया। आपको पता है भाई जो वेरिएंस का फॉर्मूला होता है, वेरिएंस ऑफ टी ये होगा expected value of t minus expected value of t whole square, और एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ टी कितना है, गामा थीटा है। इसी तरह से ये क्वांटिटी हो गई expected value of del by del theta log L whole square. तो यहाँ से देखिए अब एक्सपेक्टेशन का मीनिंग है या तो हम क्या कर रहे हैं, इंटीग्रेशन कर रहे हैं या समेशन कर रहे हैं। तो इस तरह की जो इनइक्वलिटी होती है इसमें इक्वलिटी साइन हम कॉसी स्वार्ट्ज इनइक्वलिटी की हेल्प से चेक कर सकते हैं कि इक्वलिटी साइन कॉसी स्वार्ट्ज इनइक्वलिटी में कब होल्ड करता है। अब कॉसी स्वार्ट्ज इनइक्वलिटी क्या होती है, देखिए कॉसी स्वार्ट्ज इनइक्वलिटी में ये कंडीशन होती है, summation a into b whole square is less than और equal to summation a square into summation b square. ये हमारी इक्वेशन कहलाती है ये इनइक्वलिटी हमारी कहलाती है कॉसी स्वार्ट्ज इनइक्वलिटी। तो इस कॉसी स्वार्ट्ज इनइक्वलिटी में इक्वलिटी साइन कब होल्ड करेगा, तो इक्वलिटी साइन तब होल्ड करता है जब ए अपॉन बी ये क्या हो, कांस्टेंट हो, यानी यहाँ पर ए और बी दोनों आपस में क्या होंगे, प्रपोर्शनल होंगे। जब ए और बी आपस में प्रोपोर्शनल होंगे तो इस केस में यहाँ पर क्या आ जाएगा, इक्वलिटी साइन आ जाएगा। अब इसको एक बार हम चेक कर लेते हैं। देखिए हमने क्या किया, a1 की वैल्यू हमने ले ली सपोज 1, a2 की वैल्यू ले ली 2 और a3 की वैल्यू ले ली 3। इसी तरह से b1 की वैल्यू हमने ली 2, b2 की वैल्यू ली 3 और b3 की वैल्यू ले ली हमने 4। तो अब हमें क्या कैलकुलेट करना है, देखिए पहले समेशन a into B हम कैलकुलेट कर लेते हैं। तो समेशन a into B का मतलब हुआ भाई a1 b1 plus a2 b2 plus a3 b3। तो इसे जब हम सॉल्व करेंगे तो ये आएगा 2 प्लस 6 प्लस 12, तो 2 प्लस 6 प्लस 12, तो ये वैल्यू आ गई हमारी 20। तो यहाँ पर हमने क्या कैलकुलेट करना है, इसका स्क्वायर कैलकुलेट करना है। तो 20 का होल स्क्वायर ये आएगा 400।
इसी तरह से अब मैं क्या करूं, समेशन ए स्क्वायर कैलकुलेट करूं और समेशन बी स्क्वायर कैलकुलेट करूं। तो समेशन ए स्क्वायर क्या होगा, इनका स्क्वायर मैं ऐड करूंगा तो ये 1 square plus 2 square plus 3 square. इसी तरह से इनका स्क्वायर ऐड करूंगा 2 square plus 3 square plus 4 square. तो ये जब मैं सॉल्व करूंगा तो यहाँ से समेशन ए स्क्वायर ये मुझे कितना मिलेगा, देखिए 4 plus 1 5 plus 9 that is 14। और बी स्क्वायर हमें कितना मिलेगा, बी स्क्वायर हमें मिलेगा 4 plus 9 13 plus 16 that is 29। तो अब मुझे क्या कैलकुलेट करना है, देखिए summation A B whole square ये मेरा 400 है और less than equal to summation A square, summation A square is 14 into 29। तो जब मैं ये कैलकुलेट करूँगा तो ये वैल्यू आएगी 406। तो यहाँ पे देखिए ये इनइक्वलिटी क्या कर रही है, होल्ड कर रही है। हमारे पास ए की वैल्यूज़ हैं और बी की वैल्यूज़ हैं, हमने इस तरह से कैलकुलेशन की तो यहाँ पर क्या है, इनइक्वलिटी होल्ड कर रही है। अब मैं क्या कर लूँ भाई, ए अपॉन बी को कांस्टेंट कर लूँ, यानी ए मेरा क्या है, बी के प्रपोर्शन में है। तो इसे भी हम करके देख लेते हैं। देखिए ए और बी का जो प्रपोर्शन है यहाँ पे सपोज मैंने ले लिया वो कितना है, 1/2 है या 0.5 है। तो ये करने के लिए B1 की वैल्यू 2 है, B2 की वैल्यू मैं 4 ले ली और B3 की वैल्यू मैंने 6 ले ली। तो अब यहाँ पर जब मैं कैलकुलेशंस करूँगा तो ये 2 प्लस 8 प्लस 18, तो ये वैल्यू आई 28। तो यहाँ पर आप क्या हम कैलकुलेट करेंगे 28 स्क्वायर, और इसी तरह से ये summation A square, summation A square mean 1 square plus 2 square plus 3 square, ये तो हमारा 14 ही रहेगा। और B1 square B2 square B3 square यानी 4, ये कैलकुलेट कर लेते हैं, 2 square plus 4 square plus 6 square, तो ये 4 प्लस 16 प्लस 36, तो ये आएगा 56। तो यहाँ पर देखिए 28 स्क्वायर लेस देन और इक्वल टू 14 इंटू 56, तो इसे मैं लिख सकता हूँ, देखिए इसे मैं लिख सकता हूँ 56 को लिख सकते हैं 28 इंटू 2 और 2 से 14 को मल्टीप्लाई करेंगे तो इसे मैं लिख सकता हूँ 28 इंटू 28 that is 28 square. तो यहाँ पर देखिए इस केस में क्या हो गया, ये इक्वलिटी साइन होल्ड कर गया। तो इक्वलिटी साइन कब होल्ड किया इस इक्वेशन में, जब a upon B हमारा क्या था, कांस्टेंट था। तो जब a upon B हमारा कांस्टेंट है तो उस केस में कॉसी श्वार्ट्ज इनइक्वलिटी में इक्वलिटी होल्ड करेगी। अब इस इक्वेशन पे आ जाइए, ये इक्वेशन भी क्या है, सेम है कॉसी श्वार्ट्ज इनइक्वलिटी की तरह, यहाँ पर एक्सपेक्टेशन के टर्म्स में, और आपको पता है एक्सपेक्टेशन क्या होता है, या तो समेशन की हेल्प से कैलकुलेट होता है या इंटीग्रेशन की हेल्प से कैलकुलेट होता है। अब देखिए इस कंडीशन, जो ये कंडीशन है हमारे पास, इसको हम किस तरह से रीअरेंज कर सकते हैं।
तो इस कंडीशन के लिए देखिए यही कंडीशन थी, expected value of t into del by del theta log L। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ टी इसमें गामा थीटा सब्ट्रैक्ट कर दिया और गामा थीटा ऐड कर दिया और ये del by del theta log L इसी तरह से रहा। तो अब देखिए जब इसे मैं अंदर मल्टीप्लाई करूँगा तो ये इस तरह से मैं मल्टीप्लाई कर सकता हूँ भाई t minus gamma theta into del by del theta log L plus gamma theta into del by del theta log L। तो अब जब एक्सपेक्टेशन अंदर ले जाऊंगा तो एक्सपेक्टेशन की वैल्यू हो जाएगी t minus gamma theta into del by del theta log L plus 0। अब ये ज़ीरो कैसे हुआ, देखिए expected value of gamma theta, gamma theta तो एक्सपेक्टेशन से बाहर आएगा, पैरामीटर है। Expected value of del by del theta log L, ये क्वांटिटी कितनी है, ज़ीरो है। तो कहने का मतलब यहाँ पर ये है कि भाई expected value of t into del by del theta log L, इसको हम expected value of t minus gamma theta into del by del theta log L लिख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसे लिख लूँगा, देखिए और इसे मैंने लिख लिया expected value of t minus gamma theta into del by del theta log L whole square which is less than equal to expected value of t minus gamma theta whole square into expected value of del by del theta log L whole square। तो अब देखिए ये कॉसी स्वार्ट्ज इनइक्वलिटी की फॉर्म में आ गया। ये कॉसी स्वार्ट्ज इनइक्वलिटी थी हमारे पास, summation a into b whole square less than equal to summation a square into summation b square, जहाँ पे a की जगह पर हमारा t minus gamma theta है और b की जगह पर del by del theta log L है। और हमको पता है इस इनइक्वलिटी में इक्वलिटी कब होल्ड करेगी, जब a और b हमारा क्या होगा, कांस्टेंट होगा। ये भी हमने देखा था, अभी हमने इसको प्रूव कर लिया न्यूमेरिकली। तो अब देखिए यहाँ पर ये इक्वलिटी कब होल्ड करेगी, एक्चुअल में क्या है, ये Cramer Rao inequality है। Cramer Rao inequality को हमने इस तरह से आगे बढ़ाया, यहाँ पर इस तरह से हम आ गए, यहाँ पहुँचे हैं। अब हम देख रहे हैं भाई ये इक्वलिटी क्या है, कॉसी स्वार्ट्ज इनइक्वलिटी की तरह है। तो यहाँ पर हम कहेंगे भाई इक्वलिटी साइन कब होल्ड करेगा, जब t minus gamma theta into sorry t minus gamma theta and del by del theta of log L दोनों क्या होंगे, प्रपोर्शन में होंगे। यहाँ पे लिख सकते हैं equality sign holds when T minus gamma theta divided by del by del theta log L equal to constant. तो इस कंडीशन पे क्या करेगा, Cramer Rao inequality में इक्वलिटी साइन होल्ड करेगा। तो यहाँ से देखिए जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा, और इसे हम लिख सकते हैं del by del theta of log L equal to T minus gamma theta upon, ये मैंने एक कांस्टेंट ले लिया सपोज लैम्डा थीटा, ये कांस्टेंट क्या है, थीटा का ही कोई फंक्शन होगा। तो ये कंडीशन जब होल्ड करेगी, यानी क्या होल्ड करना है, लॉग एल का थीटा के टर्म्स में पार्शियल डेरिवेटिव अगर हम उसे इस तरह से लिख सकते हैं तो उस केस में Cramer Rao inequality में इक्वलिटी साइन होल्ड करेगा। तो अब इसी को हम आगे के लेक्चर वीडियो में डिस्कस करेंगे और इस पे बेस्ड कुछ और एग्जांपल्स हम आगे सॉल्व करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे आप शेयर करेंगे और इसे लाइक करेंगे, और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.